नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं योनि धूपन की। धूपन यानी fumigation एंड योनि माने vagina, यानी कि फीमेल vagina का fumigation. मैं जानती हूँ ये चीज़ आप लोगों के लिए एकदम नई है, लेकिन आपने जब fumigation सुना है तो वो आपने सुना है कि उसमें antibacterial प्रॉपर्टीज़ होती हैं, एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, यानी कि अगर आपको किसी भी एक जगह को स्टेराइल करना है, वहाँ से bacteria को, virus को किल करना है और उसे एकदम स्टेराइल एनवायरनमेंट क्रिएट करना है, तो हमारे पास जो सबसे पहला ऑप्शन आता है वो fumigation का आता है। और इसी fumigation के हिसाब से आयुर्वेद में हजारों वर्षों पूर्व yoni dhupan के बारे में बताया गया है, यानी कि ऐसी हर्ब्स का प्रयोग करना धूपन के लिए, यानी कि fumigation के लिए, जिससे कि फीमेल की vagina में किसी भी तरीके का बैक्टीरियल, fungal, वायरल infection है जो वहाँ पर प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है, तो उसको हम रिजॉल्व कर सकते हैं। ये हर्ब्स हो सकती हैं जैसे कि हमारा अशोक, चंदन, शिग्रू, लोध्र इत्यादि। ये हर्ब्स अलग-अलग तरीके के वेजाइनल infections को देखते हुए आप यूज़ कर सकते हो। अगर कोई भी महिला घर पर अपनी बेसिक वेजाइनल हेल्थ को मेंटेन करने के लिए yoni dhupan का प्रयोग करना चाहती हैं, तो हम बेसिकली जो हमारे घर में आम तौर पर मिल जाता है कैम्फर यानी कि कपूर या फिर गुग्गुल जो इजीली अवेलेबल होता है, उसका भी प्रयोग कर सकती हैं। इसके अलावा कुछ ऑयल्स आते हैं जिसे आप जो भी fumigation के लिए आपने तैयार किया है मटेरियल, जैसे कि कोयला है या फिर जो उपले होते हैं उनको प्रयोग कर सकते हैं और उसके ऊपर ये ऑयल्स आप यूज़ कर सकते हैं। ये वॉलेटाइल ऑयल्स होते हैं, यानी कि जो भी fumigation से धूप तैयार होगी या जो स्टीम तैयार होगी उसके अंदर उन ऑयल्स का इफेक्ट मिलता है और उससे हमें रिक्वायर्ड रिजल्ट्स मिल जाते हैं। अब प्रश्न आता है कि ये yoni dhupan हम करें कैसे। सबसे पहले yoni dhupan करने के लिए आपको कोई भी एक ऐसा जालीदार मुड्डा टाइप में या फिर कोई एक ऐसी चेयर जिसमें कि नीचे को थोड़ा जाली या स्पेसेस रहते हैं उसका आप प्रयोग कर सकते हैं। लकड़ी का कोई स्टूल भी आप यूज़ कर सकते हैं। उसके ऊपर कोई पिलो आप रखकर उस पर आप बैठ जाइए। कपड़े आप ऐसे पहनिए जो कि नीचे के एरिया को अच्छे से कवरेज दे और अंडर गारमेंट्स को आप ना पहने। ऐसे कपड़े पहनकर जैसे कि पेटीकोट या फिर नीचे के एरिया में एक आप कंबल को लपेट सकते हैं। बैठ जाइए और बैठने के बाद जो भी आपने धूपन का यंत्र या जो इंस्ट्रूमेंट आपने यूज़ किया है जिसमें आपने धूपन का सामान रखा है उसे नीचे रख लीजिए। तो वो जो yoni, उस इंस्ट्रूमेंट से जो धूप निकल रहा है वो आपके yoni प्रदेश में यानी कि फीमेल vagina में किसी भी तरीके का जो Infection है उसको रिजॉल्व करने में मदद करता है। फीमेल्स में yeast infection, bacterial infections, recurrent जो infections होते हैं जिससे कि yoni से बहुत ज़्यादा बदबू आती है या बार-बार पानी का स्राव होता रहता है और गंदगी रहती है, बहुत बार बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा गाढ़ा पदार्थ निकलता है, कई बार दही जैसा Infection होता है। इस तरीके के सभी infections में अगर आप सप्ताह में दो बार भी yoni dhupan कर रहे हैं तो धीरे-धीरे आपको ये सब बीमारियों से निजात पूरी तरह से मिल जाती है। इसके अलावा yoni dhupan जो है वो डिलीवरी के बाद भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स देता है। नॉर्मल डिलीवरी के बाद नॉर्मली फीमेल्स का vagina बहुत लूज हो जाता है, तो वेजाइनली, vagina को टाइट करने में भी ये बहुत मदद करता है। उसके लिए आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार अलग हर्ब्स का प्रयोग कर सकते हैं। ऐसे ही एक हर्ब जो है वो अशोक और लोध्र है जो आपको आसानी से मिल सकती है। तो इन हर्ब्स को भी अगर आप बर्न करके उसका धूपन भी आप लेते हैं तो आपको ये रिक्वायर्ड रिजल्ट्स मिल सकते हैं। तो इसलिए अगर कोई फर्स्ट pregnancy के बाद सेकंड pregnancy के लिए प्लान कर रहा है और vagina लूज होने की वजह से आपको दिक्कत हो रही है, कई बार ऐसा पेशेंट्स बोलते हैं कि पुरुष का जो पानी है वो जल्दी बाहर आ जाता है, अंदर रुकता नहीं है क्योंकि vagina लूज होती है, तो ऐसे केसेस में भी ये yoni dhupan आपको बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा। तो चाहे Infertility का इशू है या फिर वेजाइनल infections हैं जो बार-बार हमें परेशान कर रहे हैं, yoni dhupan से आप अपने yoni की सेहत को बेहतरीन बना सकते हैं और एज अ फीमेल अपने इंटरनल ऑर्गन्स को आप हेल्दी रखना आपकी जिम्मेदारी है, तो उसके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है। धन्यवाद।